Good morning to everyone. तो आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे। तो आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं ORGANIC CHEMISTRY का बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही प्यारा टॉपिक जिसका नाम है alpha beta and gamma carbon. देखो, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको कि iso, neo, primary, secondary, tertiary इस टाइप का जो भी प्रीफिक्स यूज होता है ORGANIC CHEMISTRY के अंदर वो बिल्कुल बखूबी चेक कर लेते हैं, बहुत इजी वे में चेक कर लेते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे ORGANIC CHEMISTRY के अंदर बहुत ही छोटे-छोटे टॉपिक हैं, बहुत ही प्यारा टॉपिक है, जैसे कि alpha, beta and gamma carbon, ये उनको आइडेंटिफाई करने नहीं आता है, वो देख नहीं पाते हैं और हम लोग इग्नोर भी कर देते हैं कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। लेकिन अगर वही चीज़ जब आगे बढ़ जाते हैं हम लोग तो केमिस्ट्री के अंदर, रिएक्शन के अंदर अल्फा हाइड्रोजन का काफ़ी इंपॉर्टेंस हो जाता है ना, कि हम लोग अल्फा हाइड्रोजन पहचानेंगे कैसे। फिर ऐसी स्थिति में तुम बैक गियर लगाओगे, फिर सोचना शुरू करोगे अब ये ALPHA CARBON कहाँ से एक नया टेंशन आ गया। तो ये सारी प्रॉब्लम जो आपके अंदर आती है, ये सारे का सॉल्यूशन हम इस लेक्चर के अंदर लेकर आए हैं। बिल्कुल ये इजी टॉपिक है और इतना छोटा और इतना ज़बरदस्त है कि हम ऐसे करेंगे और आपको समझ आ जाएगा। तो कहो कि सर आप तो ऐसे कर दिए, हमको तो कुछ समझ में नहीं आया। तो ऐसे करेंगे और कुछ समझाएँगे, उसके बाद समझ आएगा। ओके, तो चलो इस लेक्चर को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देख ले कि इसका डिफिनीशन क्या है। ओके, मतलब कि ALPHA CARBON का डिफिनीशन क्या है, BETA CARBON का डिफिनीशन क्या है और गामा का क्या डिफिनीशन। देखो डिफिनीशन कुछ भी नहीं है। ओके, ऐसे तो हमने ऑलरेडी लिख चुका है इसके ऊपर कि इसकी डिफिनीशन क्या है, लेकिन इस सारे के अंदर alpha beta gamma delta lambda सबके अंदर एक ही मेन है, वो है अल्फा। अगर अल्फा तुम पहचान लोगे तो BETA GAMMA तो यूँ ये गेम है। मतलब एक को अगर बात कर लिए कि यहाँ ये अल्फा है तो आगे जो है वो CARBON और इसके ये साइड CARBON, उसके आगे CARBON, जो भी CARBON लगा हुआ है वो कौन सा CARBON होगा और उसको क्या कहेंगे, वो बिल्कुल इजी वे में समझ में आ जाएगा। ओके, तो सबसे पहले इसके डिफिनेशन को चेक करें, ये अपने आप को क्या रिप्रेजेंट करता है, ये अपने आप को क्या बताना चाहता है। तो देखो ALPHA CARBON कहता क्या है, कहता है कि the alpha carbon is in organic molecules refers to the first carbon atom that attaches to the functional group. मतलब कि वो CARBON जो कि functional group से डायरेक्ट अटैच है और उसका पहला CARBON वो है। मतलब समझ में आ रहा है, मतलब हम हो गए functional group और हम जिससे अटैच हैं, मेरा जो पहला हाथ पकड़े हुए है वो व्यक्ति जो हो जाएगा वही अल्फा हो जाएगा। लेकिन यूँ वर्बली समझ नहीं आता है, ठीक है, एग्जाम्पल देंगे तो क्विकली समझ आ जाएगा। नेक्स्ट क्या कह रहा है functional group के बाद कि सच एज ए कार्बोनिल, मतलब कि अगर जैसे कोई कार्बोनिल लगा हुआ है, एल्डिहाइड लगा हुआ है, कोई भी कार्बोनिल टाइप का कोई भी functional group लगा हुआ है और उसके साथ जो पहला CARBON होगा वो functional group के साथ जो पहला CARBON होगा वही CARBON क्या होगा, अल्फा। और क्या कह रहा है Second carbon atom is called beta, और उसके आगे का जो सेकेंड CARBON होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे, beta. And next is said to be gamma, और उसके नेक्स्ट में मतलब BETA के नेक्स्ट में जो होगा वो क्या हो जाएगा, GAMMA। मतलब कि हम ALPHA अगर हैं तो हमारा जो बगल वाला होगा हमारा नेक्स्ट वो हो जाएगा BETA, और उसका जो नेक्स्ट हो जाएगा वो हो जाएगा GAMMA। अब एग्जाम्पल से देख लेते हैं, चलो आ जाओ। एक आपके सामने की एग्जाम्पल है फर्स्ट जो लिखा हुआ C H three C H two C H two C H two O H. अब ये तुम तो इतना तो पहचान ही लोगे कि functional <clears throat> group कहते किसको हैं, तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप यहाँ functional group लगा हुआ, आप तो ये तो चेक कर लेंगे कि functional group कहाँ है, किस जगह पे लगा हुआ है। तो देखो यहाँ functional group लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है, functional group. अब इस functional group के नेक्स्ट CARBON कौन सा है, ये किस CARBON से लगा हुआ है, तो ये इस CARBON से लगा हुआ है। तो पहला जो CARBON हो जाए वही ALPHA हो जाएगा। मतलब ये जो CARBON है ये क्या है, ALPHA CARBON। बहुत हार्ड है, हाँ? ये क्या हो गया, ALPHA CARBON। और ये ALPHA CARBON के जो बगल वाला है ना, ऐसा डेफिनेशन लिखा ना, इसके बगल वाला ये क्या हो जाएगा, BETA CARBON। और इसके बगल वाला क्या हो जाएगा, GAMMA CARBON। इसके बगल वाला ये CARBON क्या हो जाएगा, डेल्टा CARBON। इसके आगे रहता तो लेमडा। हालांकि मेन ALPHA पहचानना होता है और ALPHA CARBON पहचानना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये पहचानना कि ALPHA हाइड्रोजन कहाँ है। तो ALPHA हाइड्रोजन आपको वहीं मिलेगा जहां की ALPHA CARBON पाया जा रहा है, ठीक है। तो अब देखो ये अल्फ-, ALPHA CARBON ये है, तो इसमें ALPHA हाइड्रोजन की जो संख्या है, ALPHA हाइड्रोजन की जो संख्या है वो कितनी है, टू, क्योंकि इसके बगल में ये है और इसके बगल वाला हाइड्रोजन इसमें नहीं जुटेगा, क्योंकि इसके बगल वाला तो जो हाइड्रोजन है उसका नेचर BETA का होगा। तो इसके अंदर जो ALPHA हाइड्रोजन की संख्या है वो कितनी है, टू। और जो ALPHA हाइड्रोजन होता है वो एक्टिव हाइड्रोजन होता है। क्या होता है, एक्टिव हाइड्रोजन। मतलब कि कभी भी कोई भी रिएक्शन होगी, कभी भी कोई भी रिएक्ट करेगा, कोई भी अटैक करेगा, तो इसी हाइड्रोजन को रिप्लेस करेगा, इसी को डिस्प्लेस, इसी को विस्थापित करेगा, क्योंकि ये बहुत ज्यादा क्रियाशील है, एक्टिव है। ओके, ALPHA बहुत ज्यादा एक्टिव होता है। functional group के जस्ट बगल वाला, एक ही चीज माइंड सेट रखो, functional group के एडजेसेंट, अगर functional group के नाइबर जो होगा वो क्या होगा, ALPHA। बस यही से बात समाप्त हो जाती है। बाकी तो एक्सपीरियंस है, बाकी आगे का आपका मतलब किस तरीके से पहचाने कितना कितना क्रिटिकल प्रॉब्लम हो सकता है उसके अंदर। मेन चीज बस यही functional group चेक करना, उसका अगला ALPHA होना, ठीक है। इसके अंदर चेक करके आप बताइए कौन होगा ALPHA, तो ये रहा functional group, functional group F dot G dot कर दे functional group. ये क्या हो गया? अल्फा। तो इसके बगल वाला ये क्या हो गया? BETA. और ये उधर तो है ही नहीं अब कोई CARBON, वो साइड तो हमने कोई CARBON नहीं दिया तो वो खत्म हो जाएगा, लेकिन ये साइड क्या हो जाएगा? GAMMA. अब इसके अंदर आपसे पूछा जाए कि अल्फा हाइड्रोजन कितनी है, तो यहाँ जो है अल्फा हाइड्रोजन की जो संख्या है वो कितनी है? वन। कोई प्रॉब्लम? बिल्कुल नहीं। एक्टिव हाइड्रोजन भी बोला जा सकता है प्रॉब्लम के अंदर, इसके अंदर एक्टिव हाइड्रोजन दिखा होता है। एक्टिव हाइड्रोजन मीन्स ये नहीं होता कि अल्फा हाइड्रोजन, लेकिन अल्फा हाइड्रोजन जो बोलेंगे वो एक्टिव हाइड्रोजन होता है। ओके, ठीक है। अब यहां देख लो, आ जाओ, वन टू थ्री फोर, क्या हो गया? यहां से नंबरिंग शुरू करेंगे, वन टू थ्री फोर, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये हो गया मेरा मेन चेन, पेरेंट चेन। अब इसके अंदर ALPHA CARBON कौन है? तो तुम तो कहोगे कि सर ALPHA CARBON यही है, कहा कि ये functional group है। तो देखिए, वैसा कोई भी functional group जिसके पास की पहले से ऑलरेडी CARBON प्रेजेंट है, ऑलरेडी CARBON मौजूद है, वैसे CARBON को हम लोग नोमेनक्लेचर के अंदर CARBON के रूप में ऐड करते हैं। लेकिन फिलहाल ये पूरा functional group है, याद रखें ये जो पूरा है C double O H carboxyl, ये पूरा का पूरा functional group है। नेमिंग के अंदर उसके CARBON को ऐड करेंगे वन टू थ्री फोर, ओके। लेकिन ये पूरा functional group है और इसके लिए जो पहला CARBON है वो ये है। इस functional group के लिए जो पहला CARBON होगा, पहला लिख दे रहे हैं, पहला CARBON, ये पहला CARBON है, ठीक है। और ये CARBON यहाँ क्या हो जाएगा? ALPHA CARBON। कोई प्रॉब्लम? ये पूरा यहाँ functional group है और इसका जो पहला है वो सी एच टू ये है, तो ये हो जाएगा अल्फा, और ये यहाँ हो जाएगा BETA, और ये हो जाएगा यहाँ GAMMA। वो साइड तो कुछ है ही नहीं, रहता तो ईस्टर ही हो जाता, वो एक नया functional group बन जाता। चलिए इसके अंदर चेक करके दिखाओ। तो यहां से पहले टर्मिन ये चेक कर लोगे कि पेरेंट चेन किसको बनाएंगे, तो यहां one two three four, one two three four, दोनों साइड बराबर है, वन टू थ्री फोर, कहीं भी आ जाओ तो वन यहां से शुरू, वन टू थ्री फोर, इस तरीके से। अब बताओ इसके अंदर ALPHA CARBON कौन है? तो साफ दिख रहा है कि ये पूरा functional group है, क्योंकि हमने कहा कि नेमिंग के अंदर वन टू कर लेना, CARBON को इंक्लूड कर सकते हो, लेकिन फ-, अल्फा चेक करने के दौरान जो है वो आप उस CARBON को functional group में ही ऐड करके रखना। तो ये पूरा हो गया functional group, तो इसका पहला CARBON कौन है? ये, तो इसके अंदर ALPHA CARBON ये हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इसमें अल्फा हाइड्रोजन की संख्या कितनी हो जाएगी? वन, कोई प्रॉब्लम? चलिए यहां आ जाइए, one two three four, one two three four five, इधर ही से होगा वन टू थ्री फोर फाइव। अब बताओ इसमें ALPHA CARBON क्यों कौन है? साफ दिख रहा है कि ये ALPHA CARBON है, है ना, ALPHA CARBON। इसमें अल्फा हाइड्रोजन की संख्या कितनी है? वन। इसमें BETA हाइड्रोजन कितना होगा? तो अल्फा ये होता है, तो अल्फा के बगल वाला, मतलब ये भी BETA है और ये भी BETA है। तो अगर BETA आपसे पूछ दे कि BETA हाइड्रोजन कितनी है, तो दो हाइड्रोजन यहां से और दो हाइड्रोजन यहां से, तो BETA हाइड्रोजन की जो संख्या होगी, BETA हाइड्रोजन, वो कितनी हो जाएगी? फोर।
ठीक है ना, जितना हाइड्रोजन BETA वाला रहेगा टोटल को काउंट करते हैं। आगे देखते हैं, आगे और भी चेंजिंग आएगी। अब देखो यहाँ C H three C H double bond C H, अब double bond रहेगा तब कैसे करोगे, तो देखो double bond जिस CARBON से जुड़ा हुआ है, माने जिस जिस CARBON से जुड़ा हुआ है, तो एक सी एच से इस सी एच से भी जुड़ा है और इस सी एच से भी जुड़ा है, double bond मतलब दोनों से जुड़ा हुआ है, तो दोनों से ये double bond जुड़ा हुआ है, दोनों से मल्टीपल बॉन्ड जुड़ा हुआ है, तो इस दोनों CARBON को ही functional group मानोगे। सबसे पहला बात ये समझ लो, ये दोनों CARBON को क्या मान लोगे, functional group. तो अब ये दोनों CARBON के पहला CARBON कौन है, तो इसके लिए पहला ये है तो ये ALPHA हो गया, और इसके लिए पहला ये है तो ये भी ALPHA हो गया। मतलब इसमें कितना ALPHA है, तो इसके अंदर जो है वो ALPHA हाइड्रोजन की संख्या कितनी है, फाइव, ये याद रखें। और यही रूल जो है वो अप्लाई होता है थर्ड मैंने triple bond के ऊपर भी। अगर triple bond भी रहेगा तो ऐसे ही, तो ये जो होगा इस ALPHA के बगल में क्या हो जाएगा, BETA. कोई प्रॉब्लम? बिल्कुल नहीं। यहां तुम बताओ, एक triple bond है तो ये तो पूरा functional group हो गया, तो ये क्या हो गया, ALPHA, तो ये भी क्या हो जाएगा, इसके बगल में यहाँ ये क्या हो जाएगा, ALPHA, ये क्या हो गया, BETA, ये क्या हो गया, BETA. अब ALPHA हाइड्रोजन की संख्या कितनी है यहाँ, तो ALPHA हाइड्रोजन की जो संख्या है वो कितनी है, फोर। यहाँ देख के बताओ, यहाँ एक हम double bond दिए हैं, ये देखो, अब इसके बगल में ये क्या है, ये दोनों तो मेन functional group हो गया, दोनों CARBON ही आ जाएगा जो functional group में आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ALPHA, ये भी क्या हो जाएगा बताओ, तो ये भी हो जाएगा ALPHA. अब ALPHA के बगल में, तो ALPHA के बगल में ये क्या है, BETA, तो ये ALPHA के ही बगल में ये भी है, तो ये भी क्या हो गया, BETA. और एक साइड ये साइड भी ALPHA है, तो इस साइड के ALPHA में भी इधर क्या है बाबू, BETA, ठीक है। तो ALPHA हाइड्रोजन की संख्या यहाँ कितनी है, तो देखो ALPHA CARBON क्या वो है, तो ALPHA CARBON एक यहाँ है, लेकिन यहाँ एक भी एक हाइड्रोजन यहाँ आपको मिलेगा, ठीक है। तो एक हाइड्रोजन यहाँ मिल गया और दो हाइड्रोजन यहाँ, तो कितना हो गया, ALPHA हाइड्रोजन की संख्या थ्री हो गई। और BETA हाइड्रोजन की संख्या बताओ तो, तो BETA एक यहाँ है तो थ्री और टू फाइव, और फाइव और टू सेवन। कोई प्रॉब्लम? बिल्कुल ईजी है, बोले थे ऐसे करेंगे समझ आ जाएगा, ऐसे ही तो किए हैं तो सारा कुछ समझ आ गया। नेक्स्ट यहाँ देख के बताओ, तो C H three C H two C H two C H two C H two, ये तो बहुत सिंपल है। तो सिंपल यहाँ देखो वन टू थ्री फोर फाइव, इसके अंदर ये हो जाएगा क्या, ALPHA. तो ये बहुत सिंपल है, ओके। और ये BETA हो गया, तो BETA अब तो यहाँ बताओ तो ALPHA कितनी है, तो ALPHA का हाइड्रोजन की संख्या कितनी है, दो। कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
और एक जो है वो हम तुमको एच डब्ल्यू में देते हैं और वो तुम हमको बना के दिखाओगे, बहुत सिंपल देंगे, और वो हमको आप बना कर कमेंट कीजिए कि क्या होगा, इसके अंदर कितने हाइड्रोजन हैं जो अल्फा हैं। बस यही बताना है कि इसके अंदर कितने अल्फा हाइड्रोजन हैं। ओके, चलो C H three C H two C H C double O H, okay, और यहाँ से सी एच टू और यहाँ ले लेंगे सी एच थ्री। बस इसी का बताना है इसमें कितना अल्फा हाइड्रोजन है। ओके, तो इस लेक्चर के अंदर इतना ही। आपको तो समझ आ ही गया होगा, अगर नहीं समझ में आया, कहीं कोई प्रॉब्लम रह गया तो आप कमेंट में बताओ, हम उसको क्लियर करेंगे। ओके, तो इस लेक्चर के अंदर इतना ही, धन्यवाद।